सद्‌गुरु आप कहते हैं कि हमें कर्म बन्धनों को तोड़ने की कोशिश करनी चाहिए, लेकिन साथ ही आप लोगों से सभी को खुद में शामिल करने और हर चीज़ के साथ एक गहरा जुड़ाव रखने के लिए भी कहते हैं। ये दोनों चीज़ें एक साथ कैसे हो सकती हैं?
Namaskaram, Kangana.
ये दो चीज़ें आपको विपरीत कैसे लग रही हैं? कर्म का मतलब है उन सभी चीज़ों की बची हुई याददाश्त जो हम शारीरिक, मानसिक, भावनात्मक और ऊर्जा के स्तर पर करते हैं। या दूसरे शब्दों में ये एक सॉफ्टवेयर है जिसे आप अनजाने में बनाते हैं। ये वो याददाश्त है जो अलग अलग स्तरों पर आपके जीवन को कंट्रोल करती है। भौतिक याददाश्त है, मानसिक, भावनात्मक और ऊर्जा के स्तर पर भी याददाश्त है। ये सभी चीज़ें एक साथ आपके जीवन को कंट्रोल करती हैं। तो याददाश्त का मतलब है, चाहे वो कितनी भी हो, वो सीमित होती है। आपकी सारी याददाश्त एक सीमा में बंधी है तो कर्म एक सीमित घेरा है। उस सीमित घेरे के अंदर कर्म बहुत उपयोगी है। ये कई चीज़ों को सरल बनाता है। ये आपको काफ़ी ऑटोमेटिक बनाता है ताकि आप बहुत सी चीज़ों को आसानी से संभाल सकें।
But when you want to expand, a boundary is a problem.
लेकिन जब आप विस्तार करना चाहते हैं तो सीमा एक समस्या है। अगर आप अपने घर की सीमा तय करने के लिए एक लकीर खींच देते हैं, अगर आप विस्तार पाना चाहते हैं तो ये बहुत आसान है, बस बाहर चले जाइए। लेकिन मान लीजिए आपकी जान को खतरा था, आपकी ज़िंदगी खतरे में थी, और आपने अपने चारों ओर किले की तरह एक मोटी दीवार बना ली। अब खतरा होने पर आप सुरक्षित महसूस करते हैं, लेकिन मान लीजिए आपकी ज़िंदगी को कोई खतरा नहीं है तो आप स्वाभाविक रूप से विस्तार करना चाहेंगे। जब आप विस्तार करना चाहते हैं तो इस बड़ी दीवार को हिलाना और विस्तार करना बहुत मुश्किल हो जाता है। शायद आप विस्तार ही नहीं करेंगे, क्योंकि वो दीवार, उस दीवार को कैसे धकेलें? तो इसी तरह कर्म या कार्मिक याददाश्त एक तरह की दीवार है जिसे आपने खड़ा किया है। अगर आप इसे ढीला नहीं करते, अगर आप अपने सिस्टम में शामिल करने की भावना नहीं लाते, शामिल करने का मतलब बस सबके साथ दोस्ताना व्यवहार करना नहीं है, अपने सिस्टम को ही समावेशी बनाना। सिस्टम को समावेशी बनाने का अर्थ है, अभी इस जंगल में जो सांस ये पेड़ छोड़ रहा है, मैं उसे अंदर ले रहा हूँ, जो सांस मैं छोड़ रहा हूँ, ये पेड़ अपने अंदर ले रहा है। मैं पेड़ की बात नहीं करूँगा, लेकिन ज़्यादातर इंसान शायद इस बात से अनजान है कि ये लेन देन चल रहा है। अगर हम जागरूक रहें कि ये लेन देन चल रहा है तो बस यहाँ बैठकर सांस लेने का अनुभव ही बहुत शानदार और आनंद से भरा होगा।
लेकिन अगर आप जागरूक नहीं हैं, तब भी आप उस ऑक्सीजन द्वारा पोषित हो रहे हैं, पर आप उस अनुभव को चूक रहे हैं। तो शामिल करने का मतलब यह नहीं है कि आपने कुछ अलग किया। आप बस अस्तित्व की प्रकृति के बारे में जागरूक हो गए, क्योंकि अस्तित्व पूरी तरह से समावेशी है। पेड़ के साथ या मिट्टी के साथ जो होता है, वो आपके साथ भी होता है। आप जिसे खुद के रूप में जानते हैं, वो वास्तव में सिर्फ़ वो मिट्टी है जिस पर आप चल रहे हैं। तो शामिल करना कोई काम नहीं है जो आपको करना है। शामिल करना अस्तित्व की प्रकृति है। आपको बस इसके बारे में जागरूक होना है। कर्म आपके व्यक्तिगत अस्तित्व की प्रकृति है। आपको बस अपनी कार्मिक सीमाओं के बंधनों के प्रति जागरूक होना होगा। अगर ये जागरूकता आती है तो बाकी का काम जीवन खुद कर लेगा।